कहने को तो सुपर पावर इस दुनिया में अमेरिका कहलाता है, सबसे ज़्यादा व्यापार चीन करता है। एक समय पूरी दुनिया सोवियत संघ, जिसे आज का रूस कहते हैं, उससे थर थर कांपती थी, और आज भी अमेरिका के बस की नहीं है, वो रूस से प्रत्यक्ष से भिड़ सके। लेकिन गौर से देखिए, इस नक्शे को यह है, दुनिया का सबसे ताकतवर देशों में गिने जाने वाले देशों में से एक देश, जिसका नाम सुनते ही अरब वालों की फट जाती है। और आज तक जितनी भी बार अरब वालों ने इस देश से भिद्धे, हर बार मुँह की खाए हैं, और नाम है इस देश का इसराइल, पूरी दुनिया का एकमात्र यहूदियों का देश। इजराइल एक ऐसा देश है जहाँ पर कदम रखने से डरता है ISIS. ये वही ISIS है जिसने पूरी दुनिया में आतंक मचा के रखा है। अमेरिका जैसे देश को भी खत्म करने की धमकी दे रखी है, पर आज तक इजराइल की तरफ़ एक गोली भी चलाने की हिम्मत नहीं की है। मैं आप सबसे निवेदन करूँगा कि एक बार YouTube पर जाकर सिक्स डे वॉर पर बनी डॉक्टर विवेक बिंद्रा और ज्ञान जरा हटके चैनल पर बानी वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको इस देश की ताकत का अंदाज़ा लग जाएगा। लेकिन भारत और इजराइल का जुद्धाव सत्तर साल से भी ज़्यादा पुराना है। भारत में आज भी छह हज़ार के करीब यहूदी रहते हैं। इसराइल और भारत के बीच के संबंध तो वैसे कई सौ साल पुराने हैं, जब से जब इसराइल नाम का कोई देश अस्तित्व में ही नहीं था। इसराइल में यह नियम है कि अगर इस दुनिया में कहीं भी यहूदी बच्चे का जन्म होता है, उसे पैदा होते ही इसराइल की नागरिकता मिल जाती है और वह जब चाहे तब इसराइल आकर रह सकता है। इसराइल भी लोकतांत्रिक देश है, लेकिन उस देश का संविधान भी ब्रिटेन की तरह लिखित नहीं है। इजराइल के जरूरत के हिसाब से संविधान बदलते रहते हैं। इजराइल की मूल दो भाषाएँ हैं, एक हिब्रू, दो अरबी। ऐसा कहा जाता है कि हिब्रू का अस्तित्व खत्म हो गया था, फिर से इस भाषा को इजराइल ने जीवित किया है। धन्य है इजराइल की सरकार। हमारे देश में तो हिंदी बोलने वाले को कोई कुछ समझता ही नहीं है। इजराइल में पुरुष और महिला दोनों को सेना में कार्य अथवा अपनी सेवाएँ देना अनिवार्य है। अगर आप इजराइल के दुश्मन हैं तो आपको इस दुनिया में कोई क्या भगवान भी आपको नहीं बचा सकता है। दुनिया के किसी भी कोने में आप छुप जाइए, आपका बचना असंभव है। दुनिया का पहला एंटीवायरस चिप इजराइल में ही बना था। पूरी दुनिया में अगर सबसे बुद्धिमान व्यक्ति किसी देश अथवा समुदाय में पाए जाते हैं तो वो है इजराइल और यहूदी। यहूदी इस दुनिया की कुल जनसंख्या का एक फ़ीसदी भी नहीं है, लेकिन साल 1900 के बाद से अब तक जितने भी नोबेल पुरस्कार जीते गए हैं, उनमें से 22 परसेंट नोबेल पुरस्कार यहूदियों ने ही जीता है। यानी कि हर पांचवा नोबेल पुरस्कार विजेता प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से इजराइल से ही नाता रखता है। इजराइल पूरी दुनिया का एकमात्र देश है जो पूर्ण रूप से एंटी डिफेंस मिसाइल सिस्टम से लैस है, यानी कि दुनिया में कोई भी तकनीक से इजराइल के ऊपर हमला करना असंभव सा है। जय हिंद।